हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो आर यूट्यूब चैनल अगर आपने विद्ध चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल ऐकन प्रेस कर देता कि आपको हमारे वीडियो का अपडेट मिलती रहे तो चलिए सुरू करते हैं इसे के साथ आज का अपने वीडियो तो हमारा वीडियो है जी एस्टस पेपर हन्रेड और और आज का हमारा पहला क्वेशन है नातूना आइलेंड सम्टाइम सीन दे न्यूज वज रिसेंटली इस लोकेटेड इन वीच आफ दे फॉलिंग रिजन जो नातूना आइलेंड नातूना तो काफी चर्चाव में रहा है इस समय तो आपको बताने कहा मतलब या आइलेंड पाए जाता है तो उसका से अंसर भी साउच चाहने सी यानि की साउच चाहने सी में इसको पाए जाता है तो चलिए इसे के साथ अगले क्वेशन क्वेशन नमबर टू की तरह बढ़ते है आरो के सेतू अ मोबाईल अब डबलब्ड इन पॉब्लिक प्राइबट पार्टनर्शिप तो ब्र रेजल्यूट फाइट अगेंस्ट कोबिड नाइटीन वज लॉंच रिसेंटली बाई आरो के सेतू जैसा आप आप इसाप के बारे आप लोगों को पता होगा तो आपको पताने किस में मिनिस्ट्री में इसको सुरू किया है तो उसका से एंसर एसी मेती मिनिस्ट्री एनिके मिनिस्ट्री अफ एलेक्ट्रोनिक और इंफर्मेशन टेक्नोलोजी तो आप इसे के साथ अगले क्वेश्चन क्वेश्चन नमब थ्री की तरह बढ़ते हैं consider the following statement with respect to the high court high court के संदर में दू स्टेटमेंट हैं आपको बताना है कौन सा सही है पहला है the territorial jurisdiction of the high court is a court terminus with the territory of a state यानिकि जो उसका जो एरिया होता है high court का यानिकि कितने डायरे को cover करता है तो उसके state के उपर मदब depend करता है जो मदब state का जो boundary है territory तो उस पे उतना ही वो cover करता है करें बारे होता है कि एक ही high court दू स्टेट को भी cover करते हैं अमंग दी यूटी देली और जमू कश्मीर हैस अ सेपरेट high court यानि अगर हम किंद्र सासित राज्यों के बारे में बात करें प्रदेशों के बारे में तो उसमें सिब दो ही प्रदेश ऐसे हैं, जहाँ हाई कोट अपने-अपने हैं, जैसे कि पहला दिल्ली और दूसरा जम्हूर कश्मीर में है, तो आपको बताने इनमें से कौन सा स्टेटमेंट हाई कोट के संदर में सही है, तो इसका सही अंसर है A1 only second वाला गलत है जो constitution of India है इसमें high court third state के लिए प्रवाइट किया गया है लेकिन जो seventh constitutional amendment है निए साथ हो जो सम्मेधानिक संसोधन थी तो उसमें parliament ने establish किया था कि common high court हो सकता है या दो से जादा राज्य या प्रदिशों के लिए या यूटीज ऑफ जम्मू और कश्मीर अनला दाख है वह common high court है नहीं कि इन दोनों का लगा लगनी है बलकि एक ही है जैसे statement वे का था कि दिल्ली और जम्मू कश्मीर का लग है तो नहीं दिल्ली का लग और जम्मू कश्मीर का लगनी दोनों मतलब एक ही साथ है Justice Rajneesh Oswal was sworn in as a permanent judge of the common high court of जम्मू कश्मीर अनला दाख recently तो यह काफी जरुवी fact है आप लोगों के लिए क्योंकि हाली में अभी जैसे का हमें पता है कि कश्मीर को जो दो हिस्सों में बाटा गया है और उसको permanent अभी इंडिया के उसमें territory में दिखाए गया है तो इसके जो judge अभी appoint हुए है वो है Rajneesh Oswal next है he is the first judge of the first judge of high court to take oath under the Indian constitution यानि कि पहले high court के judge है जोने भारती सम्मेदान के अंदर oath यानि कि सबत ली है इससे पहले होता था लेकिन उनका अपना अलग constitution था जम्मू कश्मीर का जो last explanation में वो यह है कि all the previous judges of high court had taken oath under the constitution of जम्मू कश्मीर जैसे कि मैंने बता है कि जम्मू कश्मीर का अपना अलग सम्मेदान तो उनकी according शपत लेते थे बट अभी जब से जब से इंडिया का internal part हो गया है तो तब से यह अब वो भारत के सम्मेदान के मतलब जो मौझूद है सबत हो लेंगे तो चली से के साथ अगले question कतारा बढ़ते है question no.4 stranded in India portal was launched recently by एक portal launch हुआ stranded in India तो आपको पताने है किस ने launch किया council ministry ने तो इसका से answer A ministry of tourism इसनों ने launch किया है कि उन foreigner tourists को मदद करने के लिए जो कि अपने घर से बहुत दूर कहीं जाके फस्स गया है the portal consists of information around covid-19, help line number and call center that foreign tourists can reach out for help or information तो एक ये तरह से portal है जुसमें covid-19 जो coronavirus चल ला है तो इसके regarding help line number एक call center भी शुरू किया गया ताकि वो अपने जोरत की साथ से मदद ले सके तो चली से के साथ अगले question का बढ़ते है question no.5 consider the following statement with respect to the counter cycle capital buffer cc yb के context में तीन statement है आपको पताना है कौन सा सही है पहले cc yb is the capital to be kept by a bank to meet business cycle related risk यानिकि ऐसा capital इसको bank खुदी के अपने पास रखता है ताकि वो अपने business agreement जो जब उसका वैपार होता है तो उसमें किसी तरीकी एका risk अगर हो तो उसको पूरा कर सके दूसरा it is aimed to protect the banking sector against the losses from changes in the economic conditions like recession यानिकि इसका जो मुख्यो देश है वो banking sector को जो भी उनके losses होते हैं जो उनके नुकसान होते हैं recession का समय में खास कर तो उनको पूरा करने के लिए इंका मुख्यो देश है तीसरा it is an important theme of the base 3 norms यानिकि यह base 3 norms जो हमने अपना आया था Basel 3 Switzerland का था तो उसका एक है बहुत ही महत्तपूर theme है यानि कि उदेश है तो आपको पताने इन में से कौन से statement सही है तो उसका से answer है D 1 2 & 3 हाली मा RBI ने इसको deferred किया था implementation of CCYB for banks अनि अलग bank के अलग अलग तरीके से मलब अपने अपने जरुवत की साफ से उनको implement करने के लिए RBI ने कहा था and it has decided that it is not necessary to activate CCYB for a period of one year or earlier as may be necessary तो ऐसा है नहीं कि आपने हलका सा देखा कि यहां निकसान हो रहा था आपने तुरंट इसका यूश कर लिए तो ऐसा नहीं होता है एक साल तक आपको wait करना होगा या उससे अगर पहले अगर हो सकता है जरूरी दिख रहा हो तो यह आप इसका स्तमाल कर सकते हैं तो चली से के साथ अगले question में जारे बढ़ते है question number six consider the following statement with respect to the national book trust India national book trust India context में तीन statement है पहला है it is a national body for the book publishing and book promotion in India यानि कि एक मतलब एक देश के स्तर पे एक book जो किताबे publish की जाती है तो उनको promote और उनके publishing का काम देखता है second है it also act as a repository of the non-current records of the government of India and holds them in trust for the use of administrator and scholars यानि ये अपने देश के बारे में जो भी रोज जानकारिया होती है जो कि records में शायद से ना हो भी हो या फिर हो भी तो उनको ये एक trust के तोर पे रखता है और administration स्कॉलर्स को जरूर्द पढ़ने पे provide कराता है निक उनको पहुंचाता है तीसरा इट works under the department of culture, ministry of culture तो यानि कि ये जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये department of culture के अंदर काम करता है तो आपको पताना इन में से कौन से statement सही है तो इसका सही answer A, one only, national book trust India का, this is the national body for book publishing and book promotion जैसा कि पाला स्टेट्मेंट सही था और national archives of India is a repository of non-current record तो national book trust India इसका record वाला नहीं है बलकि कि national archive करके है वो इसके जो records होती हैं को record करता है और administrator या फिर किसी भी तरह की scholars को ज़रत पढ़ती है उनको provide कराता है और ये ministry of human resource development के अंदर है तो चली से के साथ अगले question के तरह बढ़ते है which of the following is not true regarding cytokines cytokines के संदर में कौन सा statement सही नहीं आपको पताना है तोसका से answer is C secretion of too many cytokines enhances the surge of activated immune cells into the lungs thereby helps in improving the immune response यानि कि immune response को मदद करता है मतलब immunity system का आप अच्छा रखने है वो immune cells को activated करने में मदद करता है तो ये statement गलत है a subset of the infected patient developed severe COVID-19 because of an over reaction of their immune system which triggers what is known as CSS तो एक जैसा कि इसमें दे रहा है कि infected patients होती है जो तो मतलब ज्यादा जो क्या बोलते हैं serious patient जो होते हैं आपके coronavirus के तो उनमें कि इम्मून सिस्टम में एक तरिके कर reaction होता है और वो trigger कर देता CSS को यानि कि cytokine strong syndrome तो चली से के साथ अगले question के तरह बढ़ते है question number 8 consider the following statement with respect to the red flag exercise red flag exercise एक context में दो statement है आपको पताना कौन सा सही है पहला है it is a series of pacific air forces sponsored field training exercises for US and its partner nation forces यानि कि एक Pacific air force training है जिसमें US और उसके जो भी partner nation है उनके बीच होना है second day India has participated in every edition of this biennial exercise since its first participation in 2008 यानि कि इंडिया इसके हर edition में यानि कि 2008 से जब पहले वर participation हो था तब से लेकि आज तक जब हर दो साल पर होता है क्योंकि final exercise है तो दो साल पर होगा तो हर दो साल पर इसको participate करता है तो आपको पताना इन में से कौन सा statement red flag exercise के context में सही है तो इसका सही answer है a one only US air force has cancelled the phase one of its flagship multilateral air exercise red flag scheduled in Alaska from April 30 तो USA ने जैसे कि बता रहा कि ये cancel कर दिया था और अपसर ये Alaska में April 30 से होना था आई-फ इन इंडिया इर फोर्स ने red flag को पहले बार जोइन किया था 2008 में इन निवाड़ा में और इसमें इंडिया एर फोर्स सुखोई SU 30 fighter jet जो defense sources है उन्होंने बता है कि इसी के मदद से उन्होंने participate किया था It is said that IAF would not take a part in every edition of the bionial exercise because of the high cost involved तो एनिकी जैसा कि बता रहा है कि एर फोर्स हर edition में participate नहीं करता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा होता है तो चलिए इसे के साथ अगले question तरह बढ़ते है question number nine Consider the following pair match the following दिया रखा यानिकी सुमेल दिया रखा आपके दू एक तरह प्रोजेक्ट और एक तरह परपस आपको बताना कौन सा सही है पहला है the ISAC development of indigenous ventilator prototype ISAC एक तरह का indigenous यानिकी खुद का ventilator prototype यानिकी उसका model बनाने का था सेकेंडर प्राना development of a border road in the state of और नाचल प्रदेश हैं यह क्या सा प्रोजेक्ट इसमें और रांचल प्रदेश में रोड बनाने का का होना था तो आपको बताने इनमें से कौन से सुमेल यानिकी matches सही है तो इसका से answer सी बोथ one and two project ISAC को IIT ने launch किया था गांधी नगर टूंगी जिट से student गांधी नगर IIT ताकि वो critical skills while they are confined to their home because of coronavirus ताकि वो अपने जो skills है उसको यूज़ करके इस तरहिए की चीज़े कर सके हैं तो चली से के साथ अगले question के तरह बढ़ते हैं हमारा आज का last question question number 10 article 324 of the Indian constitution deals with which of the following यानि के 324 जो हमारे समधान मार्टिकल है किस चीज़ से deal करता है यानि क्या उसमें मौझूद है आपको बताना है तो उसका से answer भी superintendents direction and control of election commission to be invested in the election commission. यानि ये लेक्षन से जुड़े election commission को पावर देता है. Article 312. In the view of covid-19 situation, the national commission of India invoking its power under article 324 of the Indian constitution read with section 153 of the representation of people's act 1951 has further extended the period of five sub-elections beyond the prescribed term of eighteen seats across the seven states, स्टेट यानि कि आली में इसका इस्तेमाल किया गया है है इलेक्शन कमिशन ने अपनी ताकत का इस्तेमाल किया है तीन सो चौबिस के अंदर और एक सो तिरपान को देखते हुए जुराज सवा के चुना होने वाले थे उसको आगे बढ़ा दिया है अफ्रेंड इसे एक साथ आज का हमारा वीडियो खतम होता है जाने से पहले हम आपको जो हमारा लास्ट वीडियो थे यानकी जियस ठैस्टपर अंडर्र तो उसका क्वेशन अफडे जो था उसका आपको आंसर बता देते है तो हमारा कॉशन आफ़ यॉन एप य्यॉन एप य जाने से पहले हम आपको हमारा आनी आज का G-S-Testerper 101 का Question of the Day दे देते हैं तो आज का हमारा Question of the Day है Which of the following country has recently launched the Long March 58 Carrier Rocket किस देश ने हाली में एक Long March 58 Carrier Rocket Launch किया है आपको होता आना है आपके options A. China, B. North Korea C. Russia या D. Iran तो फ्रेंड से जिक साथ आज का हमारा वीडियो खताम होता है जाने से पहले अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तैसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें साथी आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में और क्वेशन अबर डे का अंसर जरूर दें तब तक के लिए थैंक यू फॉर वाचिंग और बाबाई